हाई दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह आपने स्मार्ट फोन में 18 प्लस वेबसाइट को ब्लॉग कर सकते हैं जहाँ दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको Google Chrome and Google के कुछ ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जिन सेटिंग को करने के बाद आपके मुबल फोन में 18 प्लस के वेबसाइट ओपन ही नहीं होंगे अगर आप भी इन वेबसाइट को बंद करना चाते हैं तो आप सही वीडियो पर आए हैं तो चलिए अगर इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेश्ट करता हूँ चैनल पर नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल एगन को ब्रेस करना यहाँ पर आपको ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो मिलते रहेंगे दोस्तों पहले तुमाँ आपको बताऊंगा कि आप किस तरह आपने गूगल क्रोम में 18 प्लस के वेबसाइट को ब्लॉक कर सकते हैं इसके लिए आपको गूगल क्रोम एप ओपन कर लेना है और राइट साइड में आपको त्री डॉट्स दिखाई देंगे उन त्री डॉट्स पर आपको क्लिक करना है जैसे आप उन त्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो यह पॉप अप आ जाएगा यहाँ पर आपको सेटिंग्स को ओप्शन दिखाई देगा तो settings पर click किजिए, settings पर click करने के बाद आप इस page पर आ जाएंगे, यहाँ से आपको इस page को scroll down करना है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं, privacy and security तो इस option पर click किजिए, जैसे आप privacy and security पर click करेंगे तो आप इस page पर आ जाएंगे, यहाँ से आपको इस page को scroll down करना है, और यहाँ पर आपको option दिखाई दे रहा है Use Secure DNS तो इस option पर click किजिए जैसे आप उस option पर click करेंगे तो आप इस page पर आ जाएंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं अगर आपके smartphone में यह option off है तो इसको on कर लीजिए जैसे आप उस option को on करेंगे तो नीचे आपको और दो options दिखाई देंग तो यहाँ से आपको Choose Another Provider के option पर click करना है जैसे आप उस option पर click करेंगे तो आपको यहाँ पर custom का option दिखाई देगा तो यहाँ से आपको custom पर click करना है और यहाँ पर आप option देख रहे हैं Clean, Browsing, Family, Filter तो इस option को on कर लीजिए जैसे आप इस option को on करेंगे तो आपके Google Chrome में 18 Plus के website बंद हो जाएंगे दोस्तो आप मैं आपको बताऊंगा कि आप Google में किस तरह इन website को block कर सकते हैं इसके लिए आपको Google application open कर लेना है जैसे आप Google पर click करेंगे तो आप इस page पर आ जाएंगे उपर आपको अपना icon दिखाई देगा तो उस icon पर click किजिए जैसे आप उस icon पर click करेंगे तो आपको यह pop up मिल जाएगा यहां से आपको settings पर click करना है जैसे आप settings पर click करेंगे तो आप इस page पर आ जाएंगे यहां पर आपको option दिखाई देगी है height explicit results तो इस option पर क्लिक कीजिए जैसे आप उस option पर क्लिक करेंगे तो यहां से आपको पहले या फिर दूसरे वाले option को choose कर लेना है तो यहां से मैं पहले वाले option को choose कर लेता हूँ जैसे आप उस option को choose करेंगे तो safe search filtering is now on तो यहां से आपको इस setting को on कर लेना है जैसे आप इस setting को on करेंगे तो आप के Google में भी 18 plus website block हो जाएंगे तो इस तरह आप इन setting को करकर Google Chrome and Google में 18 plus के website को block कर सकते हैं उम्मिद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छे लगी होगी ऐसे और इंटरस्टिंग वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब केजिए थैंक्स पर वाचिंग इट